टाटा मोटर्स रीडिफाइन कर रहा है सेग्मेंट को पमें बढ़िया बिल्ड क्वालिटी से फीचर से इंटिरियर एस्थेटिक से और उसके साथ साथ डिस्प्ले कर रहा है है एच 5X concept SUV छिचिफाइन में नहीं इसके साथी एक इसी तरह से लुक अलाईउग को आपको आंजेवी में तामोटर्स से ऐह एच 5X इस्प्ले कि अधी इम कुंसेट में डिस्प्री एक नर्म गessis E neck जालेगा अलॉइबिल्स आप दे गाड़ी के देखिए जब दस्त लुक्स है गाड़ी के फुचरिस्टिक डिजाइन है ये कॉंसेप्ट एस्योवी है टाटा मोटर्स ने डिस्प्ले करी है ऑटो एक्सपो टूज़न एटीन में फ्रेंटल लुक्स देखिए टाटा मोटर्स कहता है कि ये एच फाइब एक्स कॉंप सेप्ट जो है ऑप्टिकल मॉडिलर एफिशेंट ग्लोबल एडवांस आर्किटेक्चर इसे टाटा मोटर्स फाइब सीटर लक्षरी एस्योवी कह रहा है जिससे कह रहा है कि एस्योवी सेक्टर का बेंचमार्क होगा आने वाले टाइम में जब ये एच फाइब एक्स कॉंसेट लाँच होगी इंडियन मार्केट में बहुत ही बहतरीन दिखी है चुकि एक पॉंसेट वर्जिन है तो इसका गाड़ी में काफी सारी तबदीलियां होंगी जब ये प्रोडक्शन वर्जिन लाँच करेगी पर कुडोस तो टाटा मोटर्स वार्स शोविंग दे बेस्ट इन आर्टो एक्सपोर 2018 करेंद मोटर्स वार्स देशन अचा गार्स वार्स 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 पर उत्मो फो इसले है वार्स वार्स प्राटाव करेंद दो ऑना है कर दो कर दो कर दो कर दो करॉटेन कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 इसे आटो एक्सपो में औफिशली, कम्प्रीटली, रिवील कर दिया गया है इस कंसेप्ट के लुक्स को आप देखी सकते हैं फ्रंट हो, साइड हो, रियर हो या फिर इंटियर हो काफी जवर्दस लुक्स मिले हुए हैं काफी मैचो और स्पोर्टी फिल देते हैं इसके लुक्स यह SUV देखने में काफी मैसिव लगती है इसमें काफी बड़े वील्स यूज किये गए हैं 22 इंच के इसलिए इसकी ग्राउंड क्लिनेस भी ज़्यादा होगी और यह दूसरी गाडियों से बहतर आफ्रोडिंग कर पाएगी H5X SUV को लेंड रोवर डिस्कवरी स्पोर्ट के प्लेटफॉर्म पर ही बनाया गया है और इसके STL लुक्स भी कहीं ना कहीं लेंड रोवर डिस्कवरी से इंस्पायर लगते हैं यह SUV 5-seater और 7-seater दोनाई आप्शन्स में अविलिबल होगी लेकिन शुरुआत में सबसे पहले से 7-seater launch किया जाएगा अगर खबरों की माने तो manual transmission आपको 7-seater option में मिलेगा जबकि automatic 5-seater में मिलेगा इस SUV में आपको Fiat-powered 2-liter multi-z diesel engine मिलेगा जो 140bhp की power generate करता है और 320nm का torque generate करता है मैं आपको बता दूगी यही same engine आपको Jeep Compass में भी मिलता है इसके expected price की बात करते हैं तो इसका lower variant 15,000,000 से शुरूओ के upper variant 22,000,000 तक जाएगा और इसके launch की बात करते हैं तो first quarter of 2019 में इसको launch किया जाएगा किसी ने कभी सोचा नहीं था कि Tata इस तरह की SUV कभी बना पाएगी हलंकि यह concept vehicle है देखना यह है कि इस concept को reality में Tata किस हद तक implement कर पाती है हलंकि Tata की recent history को देखें तो पहले Tata ने Nexon concept को show किया था इसी तरह से और जब Nexon reality में launch की गई तो वो कावी अत्तक similarity अपने concept के